हेलो, राम राम जी सारे ने, आप सबका स्वागत है Kitchen Recipes Official में। दोस्तों, सर्दियों में रात में हम जो दही जमाते हैं और वह जमती नहीं है और सुबह सुबह वह पानी की तरह मिलती है, जो खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगती। और अगर आप पहली बार दही जमा रहे हैं तो पहली बार में ही वह परफेक्ट बनेगी। उसके लिए आज मैं आपको मिट्टी की हांडी में बिना झंझट के बहुत ही आसानी से दही जमाने का तरीका बताने जा रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने डेढ़ लीटर दूध लिया है जो पहले से ही गर्म करके रखा हुआ था और यह ठंडा हो गया था, तो मैंने इसकी मलाई को हटाकर इसको दोबारा गैस पर गर्म करने के लिए रख दिया है। अब यहाँ पर दूध को हमें हल्का सा गर्म करना है। जैसे अगर हम इसको उंगली से चेक करें और उंगली हमारी दूध के अंदर जले ना और यह दूध के अंदर आसानी से सहन हो सके, बस इसको इसी स्टेज तक गर्म करना है। यहाँ पर मिट्टी की हांडी में दही जमाने के लिए सबसे पहले मैंने मिट्टी की नई हांडी को रात भर पानी में भिगोकर रख दिया था और अगले दिन इसके पानी को हटाकर इसको धूप में अच्छी तरह सुखा लिया था। अब मैंने दो चम्मच ताज़ा दही को हांडी में डालकर इसको चारों तरफ चम्मच की सहायता से अच्छी तरह लगा दिया है। दोस्तों, वैसे तो लोग कांच और स्टील के बर्तन में इसे जमाते हैं, लेकिन मिट्टी के बर्तन में दही जमाना सबसे ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि इस बर्तन में दही जमाने से इसमें विटामिन बी बारह, B six, calcium, iron, phosphorus जैसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी इसमें बढ़ जाते हैं। मिट्टी का बर्तन एक सामान्य तापमान बनाए रखता है जो दही के खट्टेपन को बढ़ने से रोकता है और यह साधारण बर्तन में जमी दही की तुलना में खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और साथ ही सेहत के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। अब दही को चारों तरफ लगाने के बाद हल्के गुनगुने दूध को मैंने इसके अंदर डाल दिया है। आप दूध को यहाँ पर अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब आधा चम्मच दही को ऊपर से डालकर इसको ढक्कन से ढक दिया है। दोस्तों, यहाँ पर आप सोच रहे होंगे दही जमाने के लिए मैंने दो से ढाई चम्मच जामन का इस्तेमाल किया है, इससे हमारी दही खट्टी तो नहीं जमेगी। तो मैं यहाँ आपको पहले ही बता दूं, दही जमाने के लिए जामन बिल्कुल भी खट्टा नहीं था। दूसरा, मिट्टी की नई हांडी में दही जमाने के लिए गर्मी के मुकाबले सर्दी में थोड़ा ज़्यादा जामन का इस्तेमाल करना पड़ता है, जिससे उसको जमाने में हमें कोई दिक्कत और परेशानी ना हो और दही हमारी बिल्कुल भी खट्टी और फटी हुई ना जमे, उसके लिए दूध को हल्का गुनगुना ही रखना है। अब इसको ऊपर से ढकने के लिए मैंने यहाँ पर एक गर्म शॉल को लिया है, जिसे मैंने हांडी के ऊपर अच्छी तरह ढककर दही को पाँच से छह घंटे तक जमने के लिए छोड़ दिया है। अब दही को जमाए हुए पाँच से छह घंटे हो गए हैं। अब इसको चेक करके देखते हैं। अब मैं आपको एक चम्मच की सहायता से इसे चेक करके दिखाती हूँ।
अब देखिए यहाँ पर हमारी दही बिल्कुल गाढ़ी और कितनी अच्छी जमकर तैयार हुई है। और साथ ही इसको मिट्टी के बर्तन में जमाने से यह और भी ज़्यादा गुणकारी हो गई है। तो आप भी इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए दही जमाते हैं तो वह पहली बार में ही बहुत अच्छी जमकर तैयार होगी। तो इसे एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करके देखें। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो साथ ही मेरे चैनल को please please subscribe, like, comment और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।